राम राम भाई, कैसे हैं आप लोग? देखिए आजकल SSC हमारी तबीयत खुश करने में लगी है, रोज नोटिफिकेशन, रोज वैकेंसी, रोज रिजल्ट। लेकिन कभी-कभी जब आंसर की आती है तो कहीं-कहीं मन दुखी भी हो जाता है। अब जैसे कल chsl 2021 की आंसर की आई, टोटल उन्होंने छब्बीस शिफ्टों में, छत्तीस शिफ्टों में पेपर कराया था, हर शिफ्ट में 25 सवाल थे। तो अगर मैं मैथमेटिक्स की बात करूं तो 36 गुणा 25 यानी कि 900 क्वेश्चंस उन्होंने बनाए। 900 क्वेश्चंस में से कुछ सवाल उन्होंने गलत भी बनाए, और कि पेपर तो एग्जामिनर ही बना रहा है, ह्यूमन एरर होती ही है। कुछ सवाल में टाइपिंग मिस्टेक है, हिंदी और इंग्लिश में अलग-अलग है। कुछ सवाल में उन्होंने पजल कर दिया, सफल इधर का उधर लिख दिया है। कुछ सवाल में कंसेप्चुअल मिस्टेक भी है, और कुछ सवाल उसने सही तो बनाए लेकिन उनका सॉल्यूशन नहीं सही कर पाया, तो ऑप्शन में गड़बड़ है। एक चीज नोटिस करने वाली यहां पे है कि ज्यादातर सवाल एडवांस मैथ के गलत हैं। ये जो टीसीएस का एग्जामिनर है ये बनाता है बैंकिंग का पेपर, और ये दसियों साल से बैंकिंग का ही पेपर बना रहा है। बैंकिंग में केवल अर्थमेटिक मैथ आता है, तो अर्थमेटिक में बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन बैंकिंग में पूछे आते हैं। SSC कहीं भी नहीं ठहरता अर्थमेटिक में जितना अच्छा बैंकिंग में आता है। तो ब-, उसमें तो अर्थमेटिक में तो परफेक्ट है, एडवांस में बहुत ज्यादा गलती कर देते। शायद उन्होंने हमारा बैच नहीं लिया। एक बार आइए आप पढ़िए, 60 घंटे ज्योमेट्री सीखोगे, फिर ऐसे सवाल आप बनाओगे कि बच्चे मतलब रो देंगे, खून के आंसू निकलेंगे। <laughs> ठीक है भाई, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से सवाल सही हैं, कौन से गलत है। हर बच्चे को चैलेंज करने की जरूरत नहीं है। मैंने अपने स्टूडेंट से जो सवाल गलत है वो चैलेंज करवा दिए। मैंने ईमेल आईडी दी थी, बहुत सारे बच्चों ने क्वेश्चन भेजे। देखिए कुछ सवाल ऐसे हैं जो आपको लग रहा है कि गलत है, लेकिन वो सवाल सही है। बहुत सारे टीचर्स भी उन सवालों को गलत बता रहे हैं ग्रुपों में, हाँ गलत है, गलत है, गलत है, ऐसे चल रहा है नारेबाजी, लेकिन वो गलत नहीं है। तो मैं आपको बिल्कुल अनडाउटली विश्वास रखिए, मैंने सारे सवाल पर्सनली सॉल्व करके देखे, बिल्कुल एग्जैक्ट मैं आपको एनालिसिस दूंगा और यही सारे सवाल गलत होंगे। मैं वो भी आपको बताऊंगा कि आपको लग रहा है गलत लेकिन एक्चुअल में वो सही है। तो शुरू करेंगे बिना टाइम वेस्ट किए हुए। आपको सवाल नहीं दिख रहा होगा थोड़ा बहुत वो कि मैंने स्निप करके लगाया, जैसे हमारे पास बच्चों ने भेजा, तो मैं उसको बोल, बोल के भी बताऊंगा। दो सिमिलर राइट एंगल ट्राइंगल है आरएसटी और आईजेके, उनके पेरीमीटर 64 और 56 है। आईजे की लंबाई 16 सेंटीमीटर है, तो आरएस की लंबाई क्या होगी? सिमिलर ट्राइंगल में करस्पॉन्डिंग लेंथ का रेशियो सेम होता है भाई। पहले आरएसटी बोला है, आईजेके बोला है। पेरीमीटर का रेशियो अगर आप लोगे तो 8 से कट रहा है भाई, अट्टू मट्टू चौसठ, आठ सत्ते छप्पन, तो साइड का रेशियो भी यही होगा। अब आईजे की लंबाई आपको दी है, आईजे के करस्पॉन्डिंग साइड क्या है? आरएस। आरएस आपसे पूछा है, तो आईजे की जो लेंथ है मेरे दोस्तों 16 सेंटीमीटर, 7 की वैल्यू 16 सेंटीमीटर है तो 8 की वैल्यू 14 सेंटीमीटर तो नहीं आने वाली, तो गलत है। एक्चुअली इसका सही आंसर कोई ऑप्शन में है ही नहीं। एग्जामिनर ने गलती क्या कर दी कि ये चीज लिखनी चाहिए थी पहले और ये चीज लिखनी चाहिए थी बाद में, बस ये गलत है। सवाल कंसेप्चुअली एकदम सही है, बिल्कुल बेसिक सवाल है।
जी सवाल नंबर आपके सामने जो दिख रहा है, देखिए बच्चे हमको शिफ्ट नहीं भेजते कि कौन से शिफ्ट में आया था, आप पहचान लोगे अगर आपने पेपर ढंग से दिया कि हाँ ये मेरी शिफ्ट का सवाल है। ये जो क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, एक हफ्ते पहले maths one and second YouTube channel पे एक मिनट में इसका पूरा कंसेप्ट समझाया था, डिट्टो वही सवाल आया है। देखिएगा ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, दो आइडेंटिकल सर्कल हैं यानी कि एक जैसे वृत्त एक दूसरे को बाहर से टच करते हैं पॉइंट जेड पर। तो ये पॉइंट जेड पर यहां पे दोनों टच कर रहे हैं। X Y direct common tangent है, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट इस प्रकार से ये दोनों सर्कल को एक्स और वाई पर रेस्पेक्टिवली टच कर रही है। तो आपसे पूछा what is angle X Y Z, तो यहां से एक्स से जेड को मिलाएंगे, ये ये एंगल आपसे पूछा है मेरे दोस्तों, ये वाला आंसर दे रखा है नब्बे डिग्री। एक्चुअली नब्बे डिग्री है ही नहीं सवाल का आंसर। देखिए जब भी ऐसे दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करे, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है, तो ये वाला एंगल नब्बे होता है। मतलब यहां पे एंगल एक्स जेड वाई होता तो नब्बे होता। अब इस सवाल का आंसर क्या है? अगर इस सवाल में मेरे प्यारे भाई जैसे यहां पे आइडेंटिकल सर्कल बोल दिया, आइडेंटिकल नहीं होते है ना, छोटे बड़े सर्कल होते, तो इस सवाल का आंसर होता ज्ञात नहीं कर सकते, केवल इतनी जानकारी होती कि राइट एंगल ट्रायंगल है। चूंकि आइडेंटिकल है तो राइट एंगल तो है ही, फिर ये समद्विबाहु भी बन जाएगा, तो उस हिसाब से फिर ये पैंतालीस पैंतालीस डिग्री के एंगल बन जाते। बात समझे कि नहीं समझे? ये आइडेंटिकल बोलने की वजह से समझ में आया? पूरा कंसेप्ट फिर से बता दिया मैंने आपको। ये बताओ k plus one by k equal to minus three, तो आपसे इसका मान पूछा है। एल्जेब्रा के काफी क्वेश्चन रॉन्ग बनाए, अगर आप ध्यान से देखेंगे के क्यूब से अगर आप डिवाइड करोगे तो k cube plus one by k cube. देखो एक बेसिक सवाल तो ये बन गया, प्लस एक ये k की पावर फोर प्लस वन को के स्क्वायर से भाग करोगे तो k square plus one by k square, तो दूसरा बेसिक सवाल ये बन गया। और आप कंसेप्ट जानते हैं कि भाई अगर पानी लेना कि यदि x plus one by x t है तो x cube plus one by x cube क्या होता है, t cube minus three t. भाई यहां पे माइनस थ्री बोला है तो माइनस थ्री का क्यूब मेरे दोस्तों, और माइनस थ्री ये करेंगे तो माइनस थ्री की जब माइनस थ्री में गुणा होगी तो प्लस नौ आएगा। अगर x plus one by x आपका t है तो x square plus one by x square कितना आएगा, t स्क्वायर माइनस दो, तो माइनस तीन का स्क्वायर तो नौ होता है, तो नौ माइनस दो आ जाएगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो ये माइनस सत्ताईस प्लस अठारह माइनस नौ और माइनस दो, माइनस का इलेवन इस सवाल का आंसर बन रहा है यहाँ, जबकि माइनस उनतीस कह रहा है। यहाँ पे ये फॉर्मूला गलत लगा गई। फॉर्मूला ये होता है कि यदि आपका x plus one by x किसी सवाल में कहीं दे रखा है और आपसे x cube plus one by x cube पूछा जाए तो k cube minus three k होता है। अब यहाँ पे k की जगह ये कुल खुद माइनस तीन दे रखा है तो माइनस तीन की माइनस तीन में गुणा करेंगे तो प्लस नौ आएगा। इन्होंने माइनस नौ कर दिया, बस ये गलती इनसे हुई है। ठीक है जी, तो सॉल्यूशन ठीक नहीं कर पाई। बताओ क्वेश्चन नंबर तेईस, ये सवाल भी गलत है। ये सवाल इस साल के सीजीएल में भी खूब पूछा गया है, इस तरीके से चेन बनाने वाला।
कठिन सवाल बिल्कुल भी नहीं है, ऑप्शन इसके रॉन्ग है। आपसे पूछा इसका मान क्या, आपको सवाल दिखाई दे रहा है भाई? देखो ध्यान से, a प्लस बी गुणा a minus b, a square minus b square, यहां पावर दो फिर चार फिर आठ फिर सोलह। कमी किसकी है भाई? अगर मैं ऊपर नीचे k square minus one by k square से गुणा कर दूं और मैं k square minus one by k square से ही भाग कर दूं तो क्या मौज नहीं आ जाएगी? आप बोलोगे जी सर अब तो मौज आ गई, ऊपर बन गया पैटर्न। भाई ये प्यार करेंगे तो k की power four minus one by k की पावर फोर, प्यार आगे बढ़ेगा तो आठ, फिर आगे बढ़ेगा तो सोलह, फिर आगे बढ़ेगा तो बत्तीस, कुनवा बढ़ता जा रहा है तो k की पावर बत्तीस माइनस वन अपॉन के की पावर बत्तीस आएगा ऊपर, लेकिन नीचे k square minus one by k square आना चाहिए था। यहां पे ये ये दे रखा k प्लस वन बाई के, जो कि कंप्लीटली रॉन्ग है, this is not the correct answer. ये बताओ सवाल नंबर जो आपके सामने दिखाई दे रहा है ये परसेंटेज का क्वेश्चन है, हिंदी इंग्लिश मैंने दोनों में लगाया है सवाल, दोनों ही बच, आ, सवाल बच्चों ने भेजे। सवाल ठीक है ये, लेकिन इसकी लैंग्वेज को थोड़ा क्लियर कह के बोलने की जरूरत है, थोड़ा और अच्छी तरीके से लिखना चाहिए। ठीक है भाई, सवाल दिखाई दे रहा है क्या? देखो, अ, अरे बाप रे, ये तो कुछ ज्यादा बड़ा हो गया क्या? ओके, अब ठीक है जी भाई साहब। एक एग्जाम में एक स्टूडेंट के चौसठ मार्क्स आए and still failed by twenty percent marks, फिर भी वो ट्वेंटी परसेंट मार्क्स से फेल हो गया। If the passing percentage is forty, forty percent passing percentage है, तो एग्जाम के मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं? देखो एक स्टूडेंट के मार्क्स आए चौसठ, सिक्सटी फोर, आप बोलोगे हाँ जी सर, वो फेल हो गया बीस प्रतिशत मार्क्स से, पासिंग मार्क्स है चालीस, देखो चालीस प्रतिशत पासिंग मार्क्स है, बीस प्रतिशत से वो फेल हो गया, तो यानी कि उसके आय कितने होंगे? चालीस माइनस बीस, बीस परसेंट ही आए होंगे। चालीस परसेंट पास होने के लिए चाहिए, बीस परसेंट मार्क्स से वो फेल हो रहा है, तो उसके मार्क्स आए कितने होंगे? बीस परसेंट। बीस परसेंट के लिए चौसठ है, मैक्सिमम मार्क्स आपसे पूछे तो सौ प्रतिशत आपसे पूछा था, तो सौ परसेंट आएगा तीन सौ बीस, वो तो ऑप्शन में है ही नहीं। यहां ये कहना चाह रहा था failed by twenty percent marks of of passing marks, passing marks के ट्वेंटी परसेंट मार्क्स से वो फेल हुआ, मतलब पास होने के लिए जितने मार्क्स चाहिए थे उससे ट्वेंटी परसेंट कम आए हैं, ये वो नहीं लिख पाया। अब बच्चे को सपना थोड़ा ना आएगा, जैसे भाई पास होने के लिए चालीस परसेंट नंबर चाहिए, तो चालीस परसेंट का ट्वेंटी परसेंट क्या होता है? चालीस परसेंट का ट्वेंटी परसेंट होता है बच्चों आठ, यानी कि आठ परसेंट उसके कम आए तो उसके मार्क्स एक्चुअली बत्तीस परसेंट आए, जिसकी वैल्यू उसने चौसठ बोली है दुगना, तो मैक्सिमम मार्क्स है सौ परसेंट, सौ परसेंट की वैल्यू भी दुगना दो सौ। लेकिन वो तभी समझ पाएंगे जब यहां ये चीज मेंशन की जाए कि उसके पासिंग मार्क्स से ट्वेंटी परसेंट लेस आए हैं। ठीक है जी, चलिए आपके पास एक अगला सवाल है, सवाल ये भी एडवांस मैथ का है, टू डी मेंसुरेशन का बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है। एक ट्रेपेजियम में पैरेलल साइड का सम और डिफरेंस 15 और 3 है, और जो नॉन पैरेलल साइड है असमांतर भुजाएं उनका योगफल और अंतर 4 और 5 है, क्षेत्रफल बताओ। ऐसा कैसे हो सकता है कि दो जो असमांतर भुजाएं उनको जोड़ के 4 आए और उनको घटा के 5 आए? ये तो साइड माइनस में चली जाएंगी। दो भुजाओं को जोड़ के 4 आ रहा हो और घटा के 5, दिस इज असंभव। एग्जामिनर भैया क्या कर रहे हो तुम? तो यानी कि सवाल उसने डाटा गलत सेट किया है, दिस इज नॉट पॉसिबल. समझ में आया? हटाओ, ये सवाल बिल्कुल गलत है। ये वाला बताइएगा भैया 25, 2 cos cube A minus cos A divide है sine A minus 2 sine A बराबर 1। तो आपसे पूछा है भाई साहब यहां से ए का मान क्या होगा। अब यहां पे ये जो सवाल बच्चों ने भेजा है उसके पीछे एक ही कारण है कि सब मल्टीप्लाई में समझ रहे, तो इतना बारीक इन्होंने बीच में डिवाइड का साइन लगा रखा है कि बच्चों को वो दिखा ही नहीं। ये था। अगर आप यहां पे ध्यान से देखोगे, जैसे इन्होंने 45 डिग्री आंसर बता रखा है, 45 डिग्री, ऊपर से कॉस ए कॉमन लोगे, ब्रैकेट में क्या बचेगा 2 cos square A minus 1 जो कि कॉस 2a होता है। नीचे से अगर आप साइन ए कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में क्या बचेगा मेरे प्यारे भाई, 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर है जो कि कॉस 2a होता है, बराबर 1। तो ये तो कैंसिल आउट, अब कॉस बटे साइन कॉट ए हो गया, तो कॉट ए बराबर 1, तो यहां से ए आ गया बच्चे 45 डिग्री, बिल्कुल सही। मैक्सिमम बच्चों की समस्या ये यही है कि सारे बच्चे साल को कर पा रहे थे, लेकिन ये उनको बीच में दिखाई नहीं दे रहा था, ये मल्टीप्लाई में नहीं, ये डिवाइड में, बटे में। समझ में आया? तो ये वैसे सवाल सही है जी भाई साहब। ये वाला सवाल देखिएगा, 7 सेंटीमीटर वाले, यहां पे क्या लिखा है वाले, ये त्रिज्या वाले है कि व्यास वाले है या कोई और वाले है ये नहीं बताया गया। और इस बात पे भी SSC को पूरे मार्क्स देने पड़ेंगे, क्लियर करना पड़ता है कि डाटा जो दिया वो एक्चुअल में है क्या। 7 सेंटीमीटर वाले ठोस गोले को दो बराबर भागों में काटा जाता है, इसके कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी सेंटीमीटर स्क्वायर में बताना। अगर आपके पास एक स्फीयर है उसको बीच में से काटोगे तो दो सर्कल का एरिया बढ़ता है, एक कट लगाने से दो सर्कल का एरिया बढ़ता है, यानी कि 2 पाई आर स्क्वायर आपका बढ़ जाएगा मेरे दोस्तों, बात समझे। अब यहां पे ऑप्शंस के हिसाब से जो 7 सेंटीमीटर है ये यहां पे डायमीटर है, डायमीटर के हिसाब से सॉल्व करेंगे आपका ये आंसर बन रहा है। लेकिन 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 ये मेंशन किया नहीं है तो आपको 2 मार्क्स मिलेंगे, चैलेंज मत करो, मैंने करवा दिया है। सवाल ये जो आपके सामने डीआई का दिखाई दे रहा है, ये सवाल ऐसा है कि इसको देखते ही सही गलत बताया जा सकता था। इसमें क्या दिक्कत करी है उन्होंने कि हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग पूछा है बेटा। अगर इंग्लिश में देखेंगे, देखो ये क्या दिया है, एक इसने सेविंग का ग्राफ दिया है और रेड वाला एक्सपेंडिचर का दिया है, और इनकम बराबर सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर दिखाई दे रहा है आपको। इंग्लिश में कह रहे हैं रेशियो बताओ टोटल एक्सपेंडिचर से टोटल इनकम का, कुल खर्चे से कुल बचत का।
हिंदी में कह रहे हैं कि कुल इनकम का कुल खर्चे से बताओ, तो बात इधर उधर होगी कि नहीं हो गई। और जो बच्चा हिंदी में सेट करके देख रहा है, भैया इनकम ज्यादा होती है खर्चा कम होता है, यहां पे देखो इनकम कम कर दी खर्चा ज्यादा कर दी, ये कैसे, ये भी असंभव है। तो यानी कि ये सवाल भी मेरे दोस्तों यहां पे हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग लैंग्वेज है। लेकिन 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 जब आप जब आप पेपर शुरू करते हो तो उसमें जो इंस्ट्रक्शन आते हैं उनमें साफ साफ लिखा होता है कि हम इंग्लिश वाली भाषा को वरीयता देंगे, इंग्लिश वाले पैटर्न को सही मानेंगे। इंग्लिश के हिसाब से सवाल जो है टोटल एक्सपेंडिचर से टोटल इनकम का रेशियो पूछा है, तो ये बिल्कुल सही बैठ रहा है। लेकिन जिन बच्चों ने केवल हिंदी वाला वर्जन पढ़ा है वो ये इस सवाल को गलत समझ रहे होंगे। अब ये SSC की दिली इच्छा पे कि वो सबको इस सवाल के नंबर दे या ना दे, वो कि वो साफ साफ इंस्ट्रक्शन में लिखते हैं कि भाई हम इंग्लिश वाले पैटर्न को मानेंगे। हालांकि आप उन पे दबाव बनाओगे, ज्यादा बच्चे इसको जो है इस सवाल को अगर चैलेंज कर देंगे तो सभी को नंबर देने पड़ेंगे, ठीक। तो इसमें हिंदी इंग्लिश में टाइपिंग मिस्टेक है। तो ये सवाल थे मेरे दोस्तों जो आपके एक्चुअल एक्चुअल सारे के सारे गलत है। ये क्वेश्चन रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ठीक है भाई, ये सब जो है यहां पे क्वेश्चन रॉन्ग है। अब दो तीन सवाल ऐसे भी हैं, कुछ और भी रह गए क्या क्वेश्चन? एल्जेब्रा का बहुत सवाल गलत बना रही भाई SSC. chsl के पेपर में तीन तीन सवाल एल्जेब्रा से गलत आ गए, ठीक है भाई। अब जैसे ये वाला सवाल देखो, हालांकि आसान सवाल है, बेसिक क्वेश्चन है, मैंने सॉल्व करके देखा तो इसका बच्चे ने भी बताया कि सर इसका सही आंसर 98 है, बट SSC ने 94 लगा रखा है। जैसे आपको सवाल में ए प्लस बी बोला है रूट बारह, तो रूट बारह मतलब मेरे दोस्तों दो रूट तीन, और आपको मेरे दोस्तों यहां से ए माइनस बी बोला है रूट आठ, रूट आठ मतलब दो रूट दो। तरीके इसके करने के बहुत सारे हैं भाई, दो बार स्क्वायर कर दो वो भी आ जाएगा। अगर मैं यहां से ए का मान निकालूं तो root three plus root two आ गया, बोलो आ गया कि नहीं आ गया। यहां से बी का मान अगर आप निकालेंगे मेरे दोस्तों तो root three minus root two आ जाएगा भाई, एक बार जोड़ दो दोनों के, एक बार घटा दो, बोलो आया। यानी कि ए और बी एक दूसरे के उल्टे हैं, इन दोनों का प्रोडक्ट वन है। स्क्वायर का डिफरेंस ए और बी गुणा करेंगे तो root three square minus root two square, तीन माइनस दो एक आ गया। तो यहां से ए की power four plus one upon B का मतलब वन बाई ए है, वन अपॉन ए की पावर फोर, ये आपसे पूछा है सवाल में, यही सवाल था, ठीक है मेरे प्यारे भाई। ए ये है, ये बी कुछ और नहीं है, वन बाई ए है, root three plus root two का उल्टा है। यहां से a plus one by a कितना है मेरे प्यारे भाई, दो रूट तीन। तो a plus one by a की जो वैल्यू बच्चों दोनों को जोड़ के दो रूट तीन आ रहा है, तो दो बार स्क्वायर करना है भाई। अगर a plus one by a k है तो a square plus one by a square क्या होगा, के स्क्वायर माइनस दो, दो रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो चार तिया बारह, बारह माइनस दो दस, फिर उसका स्क्वायर करेंगे तो के स्क्वायर माइनस दो तो नाइनटी एट आएगा, ठीक है ना। ये इसका एक तरीका होगा, तरीका इसका और भी है, सीधा फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। तो ये सवाल भी जो है SSC ने गलत पूछा है। कुछ सवाल ऐसे जो मुझे बहुत सारे बच्चों ने भेजे, हर एक बच्चे ने लाइन से भेजे, सैकड़ों मेल इन सवालों का है और वो सवाल सही हैं, उन सवालों में किसी प्रकार की कोई गलती नहीं है, आप उसका सॉल्यूशन ठीक नहीं कर पा रहे, मैं आपको बताऊंगा। एक जीवा ओपी की केंद्र से, दो तीन सवाल है। एक जीवा ओपी की केंद्र से दूरी 6 सेंटीमीटर है, इसका व्यास 20 सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या और जीवा ओपी की लंबाई का योग क्या है? आपको समझना चाहिए मेरे दोस्तों कि चित्र बनाने की जरूरत नहीं, मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूं। सर्कल का सेंटर है और इस सर्कल की कॉर्ड है ओपी। बोला है व्यास 20, अगर व्यास 20 है मेरे दोस्तों तो रेडियस इसकी 10 होगी और इस जीवा की केंद्र से दूरी 6 है, ये दूरी 6 है जीवा की केंद्र से, सेंटर से, तो 8 आ जाएगा, 8 8 8 6 10 ट्रिपलेट होता है, तो जीवा की ओपी की लंबाई तो 16 आ गई, 8 8 16, और रेडियस की लंबाई है 10, इन दोनों का योग पूछा था 16 10 26। आप केवल ओपी की लंबाई में उलझे रहे, है ना, त्रिज्या और जीवा ओपी की लंबाई का योग इसमें पूछा था, है ना, फर्जी का घुमा रहा है। जी भाई साहब ये वाला सवाल आप मुझे बताओ, एक नगर की बहुत बहुत अच्छा सवाल, मतलब जो जिस बच्चे ने अप्रोक्सीमेशन वाला तरीका नहीं सीखा है वो केवल सवालों को सॉल्व करना जानता है कि भाई ये तरीका होता है, हम सवालों को ऐसे सॉल्व करते हैं, उससे सवाल नहीं बनेगा। बहुत बहुत खतरनाक सवाल, better than CGL mains level. एक नगर की आबादी पांच साल में एक लाख से ढाई लाख हो जाती है, तो आप बताओ प्रति वर्ष आबादी की अनुमानित संयोजित प्रतिशत वृद्धि कितनी है? देखो अगर एक लाख से मेरे दोस्तों ढाई लाख हो रही है तो यानी कि बढ़ा कितना, डेढ़ सौ परसेंट पांच साल में। अगर पांच साल में डेढ़ सौ परसेंट बढ़ रही है आबादी तो हर साल अप्रोक्स कितने परसेंट बढ़ रही है, अप्रोक्स अनुमानित पूछा है, तो तीस तो नहीं होगी, मतलब मुझे यहां पे क्या निकालना है, सक्सेसिव इफेक्ट। तीस तीस का पांच बार सक्सेसिव करेंगे तो डेढ़ सौ से ज्यादा आ जाएगा ना, चालीस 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 का भी पांच बार सक्सेसिव करेंगे डेढ़ सौ से ज्यादा, दस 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 का पांच बार सक्सेसिव करेंगे तो सौ भी पहुंच जाए, बड़ी बात है, ये भी नहीं होगा मेरे दोस्तों, तो बीस बचा। अगर आप 20 20 20 अप्रोक्स आप सोच सकते हैं, अदरवाइज ऑप्शन से सवाल सॉल्व हो गया। 20 20 20 20 20 का पांच बार सक्सेसिव करें, आप कहोगे सर कैसे करें, रेशियो भी नहीं बताना। देखो 20 20 20 का जो होता है वो 72.8% होता है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना, 20 20 20 ये स्टैंडर्ड डाटा याद है हमें, सीएमए पढ़ते 20 20 का 44 होता है। तो अगर मैं इन दोनों का सक्सेसिव देखूं, एक्स और वाई का सक्सेसिव क्या होता है, x plus y plus x y बटे सौ, भाई इन दोनों का सम क्या आएगा 73 मान लेते इसको, अभी 73 क्या 75 भी मान लेंगे, चलो 73 प्लस 44 कितना आएगा 3 4 7 है भाई, और ये आपका 170 प्लस एक्स वाई बटे सौ, 72.8 को थोड़ी देर के लिए 75 भी मान लो तो 75 गुणा चौवालीस बटे सौ, तो 25 या 75, 25 चौका सौ, चार से चौवालीस ग्यारह बार, तो अप्रोक्स ये डेढ़ सौ नहीं आ रहा, 117 में जब तैतीस जोड़ेंगे लगभग डेढ़ सौ प्रतिशत आ रहा है। यानी कि अगर पांच साल में आबादी डेढ़ सौ परसेंट बढ़ रही है तो इसका मतलब हर साल आपकी आबादी अप्रोक्स बीस प्रतिशत बढ़ रही है। ये सब करने की कोई जरूरत नहीं थी, मैंने आपको समझाने के लिए सम, आ, करा है केवल ऑप्शन से सवाल जल्दी सॉल्व होगा। तो सारे बच्चों ने मुझे भेजा this question is completely right. ये सवाल भी बहुत सारे बच्चे भेज रहे हैं सर गलत है गलत है, बिल्कुल गलत नहीं, एकदम सही है। Sum of the angle made by a chord XY at the center and on the circumference of the circle is 270 degree बोला है। एक कॉर्ड XY द्वारा सेंटर पे जो एंगल बन रहा है और सरकमफरेंस पे जो एंगल बन रहा है उनका सम 270 डिग्री है। अच्छा, अगर इस सर्कल, यदि सर्कल की रेडियस 24 है तो आपसे पूछा है कॉर्ड की लंबाई, रेडियस 24 है तो जिस कॉर्ड के बारे में बात कर रहा है वो सर्कल का डायमीटर है, डायमीटर होगा 48 सेंटीमीटर। बताएं बंधु कैसे भाई, अगर आपके सामने सर्कल है, बोला एक कॉर्ड ऐसी है कि सर्कल के सेंटर पे और परिधि पे जो एंगल बनाते हैं उनका सम 270 है। 270 कैसे आएगा भाई? क्योंकि सेंटर पे जो एंगल बनता है वो सरकमफ्रेंस का डबल होता है, यानी कि दो रेशियो एक में बनता है सेंटर पे और सरकमफ्रेंस पे। 270 को दो रेशियो एक में बांटेंगे तो 180 प्लस 90 है। अगर सेंटर मेरे दोस्तों जैसे ये सेंटर पे 180 डिग्री का एंगल बन रहा है, मतलब क्या होगा, ये कॉर्ड एक्स वाई सर्कल का डायमीटर होगा बेटा। और सरकमफ्रेंस परिधि पे कहीं भी कोई एंगल बनाओ तो 90 डिग्री का बनेगा। देखो सम 270 हुआ कि नहीं हुआ। और अगर इस सर्कल की मेरे दोस्तों रेडियस 24 है तो ये भी 24 होगा और ये भी 24 होगा, तो टोटल कितना आएगा बच्चे, 48 सेंटीमीटर। इस सवाल का आंसर 48 होगा। ठीक है भाई, तो ये सारे सवाल थे, 8-10 क्वेश्चन ऐसे हैं जो गलत हैं। तो SSC इतना फास्ट प्रोसेस कर रही है, सब कुछ टाइम हो से हो रहा है या टाइम से पहले हो रहा है, उसके लिए SSC को तालियां और ऐसे गलत सवाल देने के लिए थोड़ी सी गालियां। ठीक है भाई, तो इसके अलावा आपको और कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, सब कुछ मैंने इस छोटी सी वीडियो में करवा दिया है। ठीक है भाई, चलिए, अगर इसके अलावा आपको एक और सवाल गलत मिल जाता है मैथमेटिक्स में, हालांकि कोई उम्मीद नहीं है, तो आप मुझे भेजिएगा, मैं उसको अपने सोशल मीडिया पे सॉल्यूशन करके डाल दूंगा।